बोजपूरे सिनमा के स्टार पवन सिंग की अगर बात की जाए तो 21 जुलाई को मलेशिया में हुए अवोर्ट फंक्शन में पवन सिंग को तीन तीन अवोर्ट से समानित किया गया था जिस अवोर्ट शो में पवन सिंग काफी ज्यादा खुश भी हुए थे और उसी के साथ पवन सिंग ने बयान में बोला है कि मैं उस देश का नागरेक हूँ जिस देश में गंगा जमुना की संस्कृती आज भी बरकरार है विदेशी धर्ती पर करोडों लोगों की भाश्या बोली जाने वाली भोजपूरी का समान होने से मेरा मन गदगद हो गया पवन सिंग की लोग प्रियता का आलम या है कि विदेश के अलावा विदेश में भी बहुत फेमस है जी हाँ उनका गाया हुआ गाना लोली पॉप लागे लू एक दशक पार करने के बाद भी आज भी हिट है इतना ही नहीं या गाना विदेशी गायों को द्वारा अलग-अलग वर्जिन में भी गाया है और तो और एक बड़े चानल पर रॉली पॉप लागे लू गाने के दस वर्ष पूरे होने पर एक स्पेशल शो भी टेलिकास्ट किया था भोचपूरी गीत, संगीत और गायन विधा की जहां भी चर्चा या वार्ता होती है वहां पवन सिंग पर चर्चा किये बिना अधूरा रह जाता है इस लोग प्रियता को देखते हुए समय समय पर विशाल मंचों पर बेस्ट सिंगर के खिताब से कई बार सम्मानित की ये जा चुके हैं नेक्स नाइन भोचपूरीया की रिपोर्ट स्टार युर कारियर विफ अ स्टार युर कर्यर विफ अ